साथियों आपने राजनितिक स्वार्थ के लिए राज का आहित करने वाली कॉंग्रेस की सोच का आज मैं एक और उदहन आपको देना चाहता हूँ 1947 में जब देश अजाद हुआ 1947 में भारत के तुकड़े हो गए माता को आजहाद कराने के लिए यह भारत मा की भूजाएं काड़ दे गई और 1971 में बंगलादेश का निर्माड हुआ दोनों बार सबसे अधिक प्रभावित कौन हुए दोनों बार सबसे अधिक प्रभावित वो लोग हुए जो पाकिस्तान में बंगलादेश में अफगानिस्तान में अलपसंख्यक थे जिनका ध्यान रखने का सम्द्योता हुआ था यह अलपसंख्यक पाकिस्तान में अलपसंख्यक कौन है बंगलादेश में अलपसंख्यक कौन है अफगानिस्तान में अलपसंख्यक कौन है इन अलपसंख्यक कौको और उनमें अधिकतार हिंदू थे सीख थे बहुत थे जैन थे इसाई संप्रदाय के लोग थे पार्ची लोग थे ये लोग अनेको पीडियों से वहां रह रहे थे वो कहीं और ते वहां जाकर नहीं बसे थे इन लोगों ने अलग देश की मांग में नहीं किती उन पर तो ये फैसला सरब 47 में थोपा गया था हिंदूओं में भी अधिकतर दलीद परिवारों के लोग थे जो विपाज़न के बाद पाकिस्तान में रह गए थे और ये वो लोग थे जो वहां साप सफाई경ा काम करते दो जिनको पाकिस्तान के जमिनदारों है ने वहां सेवा के लिए कामकाज के लिए रखा था बहाँ जो दलीक, बंचीक, सोसित रहे गए थे, उनके साथ अमानिविय बरताव हुआ, उनके मंदिरों पर कबजा किये गए, गुरुद्वारा हो, चर्च हो, हर्च, तिर्ट छेतर, हर्च, सर्जा केंदर, संक्रट में आ गया, घर तो उनके पास क्या थे, जोपडियों में जिनकी गुजारे से, उन पर भी कबजा कर लिया, बहु बेटियों के साथ, दिन दहड़े अत्याचार हुए, यही स्थिती, वहां रहने वाले सिख परिवारों के हुई, ऐसे लाखों साथ ही, पाकिस्तान, बंगलादेश और बारत आई, दसकों से, वह बारत के अलग-अलग सानों पर रह रहे हैं, अन्य दिक्रुत रूप से रहाई जाते हैं, उनको राजनिती के लिए उप्योग तो किया गया, लेकिन उनको नागरिकता को लेकर सिर्व बादे मिले, और आप अख़बार निकाल दीजिए, हर चु कॉंग्रेश के किसी नेता ने, कॉंग्रेश के किसी नेकिसी काई ने बयान दिया है, पुराने अख़बार निकाल देना, उन्होंने वादे किया है, कि हमारी सरकार बनेगी, तो बंगलादेश, पाकिस्तान से आए हूए जो विस्थापित है, उनको हम नागरिक अधिकार देंगे हिंदू को देंगे शिक को देंगे ऐसा भी कहा है लेकिन कल आपने देखा कि फिर पलट गए भाईयों बैनों जिस गरीवी गंदगी और उपेख्चा की स्थिती में यह हमारे भाई बैन पाकिस्तान में थे कॉंग्रेस की सरकारों ने यहां भी उनके साथ बही बरताव किया भाईयों और बैनों दस साल पहले जब अफगानिस्तान में तालिबान के हमले बड़े तो दर्जन और इसाई परिवार भी किसी तरह अपनी जान बचा कर भारत आये थे भारत इसलिए आये थे क्योंग उनके भी पुर्खे इसी दर्थी से जुड़े हुए थे लेकिन इन लोगों का भारत में आने के बाद कॉंग्रेस की सरकार ने साथ नहीं दिया ऐसे इसाई परिवार आज भी बहुती दैनिये स्थिती में जिन्दगी गुजार रहे है शात्यों आज जब ऐसे लाखों गरीब प्रताणित बंचित शोसित दलीग परिवार शिक परिवार इसाई परिवार उनको भाजबाने अपने बादे के अनुसार नागरिकता देने का कानून बनाया तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसका भी विरोध कर रहे है आप पुझे बताइए भाईयों बैनों उनको न्याय मिलना चाहिए गर नहीं मिलना चाहिए उनको भारत में सरन मिलनी चाहिए गर नहीं मिलनी चाहिए उनको अधिकार मिलना चाहिए गर नहीं मरती पहचान लिया है को ग्रेस सिर्फ और सिरफ को कॉंग्रेस और उसके सयों को कि स्वार्थ निती है वोट बेंगं की चिंता है इनको पता है कि दलीतो वंतितो पिछडो आदिवासियों ने इनको ठुकरा दिया है इसलिए एक बोट बेंग इनको अपना आखरी सहारा दिख रहा है इसके लिए वो इस देश को करोड़ मुस्लिम साथियों से भी छल कर रहे हैं उनको जूट बोल रहे हैं साथ योई जो नागरिक्ता के कानून में संसोदन हुआ है इसका भारत के नागरिक जो हमारे मुसल्मान भाई है इस कानून से इस देश का हिंदू है मुसल्मान है इसाई है पार्सी है बहुत है जैन है जो पहले से भारत का नागरिक है उनको इससे कोई लेना देना ही नहीं है उन पर इसका कोई प्रभाव नहीं है लेकिन जुट बोले जा रहा है भाईयों बैने इसी तरह की राजनिती के लिए ही कॉंग्रेस और उसके साथ ही नौर्टिस्ट में भी आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं वहां ब्रह्म फेलाएं जा रहा है कि बंगला देश से बड़ी संग्या में लोग आ जाएंगे जबके कानून पहले से ही भारत आ चुके सरनाथियों की नागिरिक्ता के लिए 31 दिसंबर 2014 तक जो भारत आएं उन सरनाथि को ही इस ववस्ता का प्रस्वम में रखा गया है इतना ही नहीं नौर्थ इसके करीब करीब सभी राज्य इस कानून के दाइरे से बहार है लेकिन फिर भी कॉंग्रेस और उसके सहयोगी दल जिनकी राजनिती गुस्पेश्यों के समर्थन से चलती है वो वहाँ ब्रह्म फ्रलाने का प्रयास कर रहे है